जय हिंद दोस्तों, मैं हूं मुक्तक सिंह राठौड़ और मैं CDS के लिए VIKRANT batch में आपका स्वागत करता हूं। आज का हमारा लेक्चर है South India in the ancient times. अब तक हमने जितनी भी बात करी उत्तर भारत के बारे में बात करी, लेकिन प्राचीन काल में दक्षिण भारत में क्या हो रहा था, किस तरह की पॉलिटिकल पावर्स वहां पे रूल कर रही थी और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स वहां पे हो रहे थे, उस सब के बारे में आज के लेक्चर में बात करेंगे। तो सबसे पहले अपन ये देखते हैं कि आज के लेक्चर में हम कौन-कौन से मेजर टॉपिक्स कवर करने वाले हैं। भाई सबसे पहला टॉपिक जो हम कवर करेंगे that will be the Sangam age. दूसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक जो हम कवर करेंगे that will be the Pallava Chalukya conflict. और तीसरा टॉपिक जो हम आज देखेंगे that would be the Vardhan dynasty, क्योंकि हम ये भी देखेंगे कि गुप्ता एम्पायर के डिक्लाइन के बाद में उत्तर भारत के अंदर क्या होता है, फिर वहां कौन सी बड़ी पावर का राइज होता है। तो इन सारे टॉपिक्स में सबसे पहले हम बात करेंगे संगम एज की। अब संगम होता क्या है? हम संगम को कन्फ्लुएंस कहते हैं इंग्लिश के अंदर, लेकिन हिस्ट्री में South India की ancient history के कॉन्टेक्स्ट में संगम है क्या? तो सबसे पहले संगम को डिफाइन करते हैं हम। Sangam is the age of confluence of the language and culture of northern and southern India. उत्तर और दक्षिण भारत की भाषा और संस्कृति के कन्फ्लुएंस को संगम कहा गया है ऐतिहासिक रूप से, लेकिन एक और टर्म्स के लिए, एक और टर्म के लिए ये यूज किया जाता है। It is also referred for the three great, three great assemblies that took place in Tamil Nadu.
ये जो उत्तर और दक्षिण भारत का कन्फ्लुएंस हुआ था, इस प्रोसेस में तीन बड़ी असेंबलीज हुई थी और इन तीन बड़ी असेंबलीज को भी संगम ही कहा जाता है। तो एक तो कंसेप्चुअली संगम वो था जब उत्तर और दक्षिण भारत का भाषा और संस्कृति का मिलन हुआ, और फैक्चुअली संगम उन तीन बड़ी असेंबलीज को कहा जाता है जिन असेंबलीज के अंदर कई लिटरेचर्स क्रिएट हुए और उन्हीं लिटरेचर से हमको South India के एंशिएंट टाइम्स के बारे में काफ़ी सारी जानकारी मिलती है। अब यहाँ पे हम बात करेंगे कि संगम हुआ क्यों, आखिर इस तरह का जो इवेंट था वो हुआ क्यों, उत्तर भारत और दक्षिण भारत का मिलन हुआ क्यों। वैसे तो एक्सेसिबल था, भारत एक बड़ा लैंड मास है और कनेक्टेड एक दूसरे से, तो इस तरह का संगम या कन्फ्लुएंस होना बहुत स्वाभाविक था। लेकिन फिर भी क्या वजह थी, क्या हिस्टोरिकली क्या इंपॉर्टेंट वजह मानी जाती है कि ये चीज़ें हुई, तो यहाँ पे हम देखते हैं और बात करते हैं कॉजेज ऑफ संगम। तो पहला कॉज संगम का ये था, मेनी वैदिक स्कॉलर्स वांटेड, या वांटेड की जगह दूसरा वर्ड यूज करता हूं मैं, वेर सीकिंग, सीकिंग मतलब चाह रहे थे, were seeking patronage in the South India. बहुत सारे ऐसे वैदिक स्कॉलर्स थे जिनको उत्तर में अब रिलीजियस पैट्रनेज नहीं मिल रहा था, क्योंकि नॉर्दर्न इंडिया में पोस्ट मौर्यन एज में या मौर्यन एज के लास्ट फेज में हमने देखा कि सम्राट अशोक जैसे रूलर्स का राइज हुआ जो बुद्धिस्ट हो गए थे, या फिर आने वाले वक्त में हम इंडो ग्रीक रूलर्स देखते हैं जैसे मिनांडर, वो भी बुद्धिस्ट हो गए, या उनके बाद में कनिष्क आते हैं जो अगेन एक बुद्धिस्ट रूलर थे, या ईस्ट में हमने खारवेल के बारे में बात करी जो कि एक जैन रूलर थे। तो अचानक उत्तर भारत में बहुत सारे ऐसे रूलर्स आने लग गए जो या तो बुद्धिस्ट थे या बुद्धिज्म को पैटर्नेज प्रोवाइड कर रहे थे, या वो जैन थे और जैनिज्म को पैटर्नेज प्रोवाइड कर रहे थे। तो डेफिनेटली बहुत सारे ऐसे स्कॉलर्स, ऐसे वैदिक स्कॉलर्स रहे होंगे जिनको कहीं ना कहीं there was lack of patronage, और उसी पैटर्नेज या प्रश्रय को प्राप्त करने के लिए वो दक्षिण गए, क्योंकि वो ये मानते रहे होंगे कि साउथ इंडिया अभी भी बुद्धिज्म के इन्फ्लुएंस से अछूता है, इसीलिए साउथ इंडिया में उन्हें बेहतर प्रश्रय या पैट्रनेज प्राप्त होगा रिलीजियसली, और इसीलिए बड़े नंबर्स में बहुत सारे वैदिक स्कॉलर्स का माइग्रेशन होता है साउथ इंडिया में। Second point is many people wanted to escape from the repeated invasions in the north. उत्तर भारत में लगातार बहुत सारे हमले हो रहे थे ना, बहुत सारे, कभी सीथियंस आ रहे हैं, कभी कुषाण आ रहे हैं, कभी पार्थियंस, सबसे पहले इंडो ग्रीक्स आए थे। तो कहीं ना कहीं ये हमलावरों के आने की वजह से बहुत ज़्यादा ब्लडशेड भी हो रहा था उत्तर भारत के अंदर। बहुत सारे ऐसे लोग भी थे जो इस ब्लड शेड को एस्केप करने के लिए दक्षिण की तरफ आगे बढ़ते हैं और इसी तरह से बड़े नंबर्स में माइग्रेशंस होते हैं और इन्हीं माइग्रेशन का रिजल्ट होता है उत्तर और दक्षिण भारत की भाषा और संस्कृति का मिलन होना, और इस प्रोसेस में तीन बड़ी असेंबलीज का होना और इन तीन असेंबलीज में बहुत सारे लिटरेचर्स का क्रिएशन होना। उन्हीं लिटरेचर्स को या उन्हीं लिटरेचर्स से हमको जो जानकारी मिलती है उसे ही हम संगम काल की जानकारी या संगम काल का इतिहास कहते हैं। अब ज़रा अगली स्लाइड में हम ये देखते हैं कि कौन-कौन से मेजर असेंबलीज हुई थी, वो कहाँ-कहाँ पे हुई थी और सबसे इम्पॉर्टेंट कि उनसे हमको कौन-कौन से लिटरेचर्स हासिल होते हैं। तो सबसे पहले हम तीन संगमों की बात करेंगे कि वो कौन-कौन से थे और कहाँ पे हुए थे और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट लिटरेचर्स हमको उस संगम से हासिल हुए थे। तो सबसे पहले हम लिख देते हैं यहाँ पे प्लेस, सबसे पहले यहाँ पे लिख देते हैं नंबर, फिर यहाँ पे लिख देते हैं प्लेस और यहाँ पे लिख देते हैं लिटरेचर्स। अब तीन संगम हुए थे। जो पहला संगम हुआ था वो पहला संगम हुआ था then Madurai में।
जो कहाँ पे है? तमिलनाडु। और यहां से हमको कितने लिटरेचर्स मिले? डेफिनेटली संगम हुआ था तो बहुत सारे लिटरेचर्स का क्रिएशन हुआ होगा, लेकिन दूसरे संगम लिटरेचर से हमको ये पता चलता है कि then Madurai में जो संगम हुआ था वहां पे एक बहुत बड़ा संगम के बाद वहां पे बहुत बड़ी कोई नेचुरल कैलेमिटी आई थी, जिसकी वजह से जितने भी लिटरेचर्स वहां पे थे वो सारे के सारे डिस्ट्रॉय हो गए। इसीलिए हमको यहाँ से कोई लिटरेचर नहीं मिलता है, लेकिन आने वाले संगम लिटरेचर्स में ये ज़रूर पता चलता है कि एक संगम यहाँ पे हुआ था। सो लिटरेचर के बारे में हम लिखेंगे no literature survived because of some natural calamity. फिर होता है दूसरा संगम। दूसरा संगम होता है कपाटपुरम में। कपाटपुरम कहाँ पे है? वे कपाटपुरम भी तमिलनाडु में ही है। और यहां से हमको अगेन यहां पे भी बहुत सारे लिटरेचर्स का क्रिएशन हुआ होगा, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ज्यादातर सर्वाइव नहीं कर पाए, पर एक लिटरेचर यहां पे सर्वाइव करता है और वो लिटरेचर का नाम होता है Tolkappiyam, written by Tolkappiyar, based on Tamil grammar. Tamil व्याकरण या तमिल ग्रामर के ऊपर लिखा हुआ एक लिटरेचर हमको यहां पे मिलता है। लिटरेचर का नाम होता है तोलकाप्पियम और ये तोलकाप्पियम को लिखने वाले स्कॉलर का नाम होता है तोलकाप्पियर। लिटरेचर का सब्जेक्ट मैटर तमिल ग्रामर के ऊपर लिखा हुआ ये एक लिटरेचर होता है। इसके साथ ही तीसरा संगम बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि तीसरे संगम से हमको बहुत ज़्यादा लिटरेचर्स मिलते हैं और मैक्सिमम इंफॉर्मेशन संगम पीरियड की हमको तीसरे संगम के लिटरेचर से ही मिलती है। ये है तीसरा संगम। अभी तीसरा संगम कहाँ पे हुआ था? ये हुआ था मदुराई में। मदुराई कहाँ है? वो भी तमिलनाडु के अंदर है। यानी कि तीनों ही संगम कहाँ पे होते हैं? तीनों ही संगम मदुर तमिलनाडु में होते हैं। तीसरा मदुराई में, दूसरा कपाटपुरम में और पहला then Madurai में, जो कि मदुराई का ही कोई प्रीकर्सर टाउन हुआ करता होगा, जो कोस्ट पे सिचुएटेड था, किसी सुनामी के हिट करने की वजह से डिस्ट्रॉय हो गया। फिर अगला टाउन थोड़ा मेन लैंड के अंदर उन्होंने बनाया था। नक्शे में आप देखोगे तो आपको पता चल जाएगा। अब यहां से हमको छह इंपॉर्टेंट लिटरेचर्स मिलते हैं। पहला मिलता है इट्टोट्टोगई, जो है एट पोएम्स। फिर है पट्टू पट्टू जो है टेन पोएम्स, और फिर है पट्टी नेनी कील कनक्कू जिसका मतलब होता है एटीन पोएम्स। तो ये पोएटिक लिटरेचर्स हमको मिलते हैं। पहले तो तीन इंपॉर्टेंट पोएटिक लिटरेचर्स, जिन पोएटिक लिटरेचर्स का जो मेन सब्जेक्ट मैटर है, इसकी जो विषय वस्तु है, that is love and war, प्रेम और युद्ध इसका सब्जेक्ट मैटर है। इससे हमको South India के उस वक्त की सोशियो पॉलिटिकल कंडीशन की भी बहुत सारी जानकारी मिलती है, क्योंकि इन पोएटिक लिटरेचर्स में कहानियों को ही बताया जा रहा है पोएटिक फॉर्म में, और उन कहानियों में जो पात्र हैं, जो लोग हैं, उन लोगों से हमको उस ज़माने में कैसी सामाजिक स्थिति थी, कैसी राजनीतिक स्थिति थी, ये सारी चीज़ें पता चलती है। लेकिन तीन इंपॉर्टेंट एपिक्स होते हैं संगम एज के, वो तीन इंपॉर्टेंट एपिक्स होते हैं शिल्पाधिकारम, दूसरा एपिक होता है मणिमेखलई, और तीसरा होता है सिंतमणि सिवागा। अभी जो तीनों लिटरेचर्स हैं, इन तीनों लिटरेचर्स के बारे में एक चीज़ और याद, पहले तो मैं आपको सब्जेक्ट मैटर बता देता हूं कि इन तीनों लिटरेचर्स के सब्जेक्ट मैटर क्या थे। शिल्पाधिकारम कहानी थी कोवलन और कन्नेगी की। कहानी बहुत लंबी है, ज़रूरत नहीं आपको पूछी नहीं जाएगी, लेकिन इसका इंपॉर्टेंस ये है कि कोवलन, कन्नेगी और माधवी, ये तीन कैरेक्टर्स की कहानी एक लव ट्रायंगल की तरह होती है, जिसमें कोवलन और कन्नेगी हस्बैंड वाइफ होते हैं और माधवी एक ऐसी लड़की होती है जिससे कोवलन को प्यार हो जाता है। कुछ वक्त वो माधवी के साथ रहता है, लेकिन फिर उसको रियलाइज़ होता है कि उसकी वाइफ ही उसको सही में प्यार करती है, तो वो उसको छोड़ के फिर अपनी वाइफ के पास चला जाता है। और उसके बाद में दुर्भाग्यपूर्ण तरीके से unfortunately he was mistaken as a thief. Madurai के अंदर वो जाता है और मदुराई में he was mistaken as a thief और उसकी हत्या कर दी जाती है। जिसके बाद कन्नेगी, जो कि एक पतिव्रता नारी थी, वो मदुराई को श्राप देती है कि मदुराई जल के भस्म हो जाए, और ऐसा हो भी जाता है।
तो ये शिल्पाधिकारम की कहानी इन अ नटशेल थी, लेकिन इसका इंपॉर्टेंस ये है कल्चरली कि कन्नेगी को तमिल लैंड के अंदर एक आइडियल वाइफ की तरह पूजा जाने लग गया और जल्दी ही वो एक देवी बन गई, उनके मंदिर बनने लग गए और उनको वहाँ के लोग पूजने लग गए। खास तौर पे तमिलनाडु के अंदर जो मैरिड लेडीज होती हैं वो कन्नेगी की पूजा करती है because she was an ideal पतिव्रता नारी। लेकिन ये तो स्टोरी रही। अब आपको याद यहाँ पे ये रखना है, कई बार क्वेश्चन ये पूछ लेते हैं कि इस लिटरेचर को लिखा किसने था, तो इस लिटरेचर को लिखा था इलांगो अडिगल ने। इसको लिखा था इलांगो अडिगल ने। सिमिलरली मणिमेखलई की कहानी माधवी की बेटी की कहानी है। शिल्पाधिकारम की वो थर्ड लेडी या थर्ड कैरेक्टर जिनका नाम माधवी था, जिनको छोड़कर कोवलन चले जाते, लेकिन कोवलन और माधवी से एक बेटी पैदा होती है जिनका नाम मणिमेखलई था। Manimekalai was a beautiful dancer like her mother, but एक रूलर का दिल उसके ऊपर आ जाता है और रूलर अपनी लस्ट से इन्फ्लुएंस्ड होके उसको पाना चाहता था, लेकिन वो उस रूलर के साथ नहीं जाना चाहती थी, इसीलिए उसको एस्केप करने की प्रोसेस में मणिमेखलई एक बुद्धिस्ट नन बन जाती है और जैसे ही वो एक बुद्धिस्ट नन बनती है वो रूलर भी अपना इंटरेस्ट उसमें खो देता है। तो ये अगेन इन अ नटशेल मैंने कहानी बताई। इसको किसने लिखा था? इसको लिखा था सित्तलई सत्तनार। सित्तलई सत्तनार नाम के स्कॉलर ने मणिमेखलई को लिखा था। एंड थर्ड इज सिंतमणि सिवाका, जो एक ऐसे राजा की कहानी थी जो टेरिटोरियल कॉन्क्वेस्ट करके अपने एम्पायर को बढ़ा रहा था और अपनी नंबर ऑफ वाइफ्स को भी वो बहुत ज़्यादा बढ़ाता जा रहा था। और फिर उसकी मुलाकात इस प्रोसेस में महावीर स्वामी से होती है और महावीर स्वामी के इन्फ्लुएंस में वो हिंसा का रास्ता और लस्ट का रास्ता छोड़ देता है और एक जैन मुनि बन जाता है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट कहानी थी जो कि एक एपिक है तमिल लैंड का। इसको लिखा था थिरुत्तकत्तेवार। थिरुत्तकत्तेवार। तो ये तीन इंपॉर्टेंट लिटरेचर्स हैं, ये तीन इनके राइटर्स हैं, पूछे जा सकते हैं एग्जाम के अंदर। एक और इंपॉर्टेंट लिटरेचर है जो थर्ड संगम में ही उभर के आया था, बड़ा इंपॉर्टेंस रखता है वो तमिल लैंड के अंदर, and it is a part of Pattineni Keelkanakku. उस लिटरेचर का नाम है थिरुक्कुरल, जिसे कहा जाता है बाइबल ऑफ तमिल लैंड।
इसी पट्टिनेनी कीलकनक्कू का एक पार्ट है जिसका नाम है थिरुक्कुरल, जिसे तमिल लैंड की बाइबल कहा जाता है। इसको सिंपली कुरल भी कहा जाता है, लेकिन थिरुक्कुरल भी कहा जाता है क्योंकि इसको लिखने वाले का नाम थिरु था। तो ये थिरुक्कुरल जो थी बाइबल ऑफ तमिल लैंड इसलिए कहलाती क्योंकि इसमें रिलीजियस एनालिसिस बहुत ज़्यादा किया गया है, इसीलिए विदेशी इतिहासकारों ने इसको बाइबल ऑफ तमिल लैंड के नाम से बताया है। अब इसको किसने लिखा था तो वो भी अपन लिख लेते हैं, written by Thiruvalluvar, written by Thiruvalluvar. तो ये वो सारे सेट ऑफ, ये वो सारे सेट ऑफ लिटरेचर्स हैं जिन लिटरेचर्स के दम पर हमको बहुत सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मिलती है, और ये बहुत सारे इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन के दम पर हम इस पूरे संगम एज के अंदर किस तरह की चीज़ें हुई थी, किस तरह की घटनाएँ हुई थी, वो सब कुछ कंक्लूड करते हैं। तो कौन-कौन से इंपॉर्टेंट, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट डायनेस्टीज थी, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट रूलर्स थे, उनके क्या अचीवमेंट्स थे, एक-एक करके वो देखना शुरू करते हैं अब हम। तो जो इंफॉर्मेशन हमको मिलती है उस इंफॉर्मेशन के बेसिस पे हमको तीन डायनेस्टीज, प्राइमरीली तीन डायनेस्टीज देखने को मिलती है। The Chola dynasty of North Tamil Nadu and some parts of Andhra Pradesh, Pandya dynasty of the central and south Tamil Nadu and Chera dynasty of present day Kerala and some parts of Karnataka. तो ये तीन इंपॉर्टेंट पावर ब्लॉक्स थे South India के अंदर जो South India या पेनिनसुलर इंडिया को लार्जली डोमिनेट करके रख रहे थे। तो एक एक करके सबके बारे में हम लिखना शुरू करते हैं। पहला पांड्यास। देखिए पांड्यास के बारे में हमको क्या-क्या याद रखना है। पांड्यास के बारे में हमको ये याद रखना है कि पांड्या डायनेस्टी का ग्रेटेस्ट रूलर कौन सा था, पांड्या डायनेस्टी कितने इलाके में रूल करती थी, और पांड्या डायनेस्टी की कैपिटल क्या हुआ करती थी, और इसके अलावा भी अगर कोई उनके अचीवमेंट थे या फिर जैसे उनका इंसिग्निया होता है कि उनका जो शाही चिन्ह था वो क्या था। तो एक एक करके इस सब के बारे में हम बात करना शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे पांड्य डायनेस्टी की। पांड्य डायनेस्टी के बारे में सबसे पहला और इंपॉर्टेंट पॉइंट जो हमको याद रखना है कि the they were the main They were the main patrons of entire Sangam. जो पहली स्लाइड में हमने बात करी थी ना कि उत्तर भारत से बहुत सारे लोग आए थे दक्षिण भारत में प्रश्रय यानी कि पैटर्नेज ढूंढते हुए, तो वो पैटर्नेज उनको किसने दिया था? वो पैटर्नेज उनको इन पांड्यों ने ही दिया था। और जो तीनों संगम असेंबलीज थी, ये तीनों संगम असेंबलीज पांड्य टेरिटरी के अंदर ही ऑर्गेनाइज हुई थी, पांड्य रूलर्स ने ही इन संगम्स को ऑर्गेनाइज किया था। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट इनके बारे में हम बात करेंगे, देयर किंगडम या their rule was spread in South Tamil Nadu, South and Central Tamil Nadu. South और सेंट्रल तमिलनाडु में इनका किंगडम स्प्रेड था। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो इनके बारे में याद रखना है, देयर कैपिटल वाज मदुराई। पहले इनकी कैपिटल दूसरी थी, कोरकाई नाम की जगह इनकी कैपिटल थी, लेकिन वो बहुत पहले थी। ज़्यादातर जितना भी संगम लिटरेचर से हमको पता चलता है, इनकी जो मेन जो राजधानी थी वो मदुराई नाम का शहर ही हुआ करता था, जो आज भी तमिलनाडु के अंदर सिचुएटेड है। इसके बाद अगला important point, their greatest ruler was Nedunchezhiyan. Nedunchezhiyan नाम का रूलर इनका महानतम शासक माना जाता है, लेकिन इसी नेदुंजेलियन के दौर में according to Sangam literature destruction भी हो गया था। कन्नगी का जो श्राप लगा था, मदुराई जल के भस्म हो गई थी, वो इसी नेदुंजेलियन के वक्त हुई थी। लेकिन फिर भी इसको ग्रेटेस्ट रूलर माना जाता है तमिल लैंड का अकॉर्डिंग टू, या साउथ तमिलनाडु का according to the Sangam literatures. And last but not the least, the insignia of Pandyas was a carp fish एक प्रकार की मछली होती है जो भी कोस्टल एरियाज में रहने वाले लोग हैं या जो मछली खाते हैं वो जानते हैं कि कार्प क्या होती है। उसको जनरली इंडिया में कॉमन बोलचाल की भाषा में कॉमन कार्प कहते हैं, कॉमन कार्प कहते हैं उसको, लेकिन मार्केट्स में कार्प लोग नहीं बोलते, कार बोलते हैं, तो उसको बोलते हैं कॉमन कार। तो अगर आप कभी मार्केट में जाएं और कोई आपको बोले कि एक कॉमन कार मछली है ये ले लो, तो ये एक्चुअली वही कार्प मछली है जो कि इन चोल, माफ़ कीजिएगा, इन पांड्य रूलर्स का इंसिग्निया यानी कि उनके झंडे के ऊपर बना हुआ निशान हुआ करता था, उसे इंसिग्निया कहा जाता है। अब हम बात करते हैं चेरा डायनेस्टी की। पहले मेजर रूलर्स की जगह हम यहाँ पे एक स्लाइड ऐड कर देते हैं और इस स्लाइड में अब हम बात करेंगे कि चेरा डायनेस्टी का क्या इंपॉर्टेंस। राइट here Cheras. सबसे पहला important point, they ruled they ruled present day Kerala region and some parts of modern Karnataka. दूसरा important point, their capital was Vanji. इनकी जो कैपिटल थी, राजधानी थी, वो वंजी थी, लेकिन इसके अलावा भी दो और प्रमुख शहरों का डिस्क्रिप्शन मिलता है हमको चेरा टेरिटरी के अंदर, जो बहुत इंपॉर्टेंट पोर्ट्स हुआ करते थे और यहाँ से बहुत सारा फॉरेन ट्रेड भी चलता था, जिन पोर्ट्स का नाम था Musiri and Tondai were important port cities. ये दो इंपॉर्टेंट पोर्ट्स थे जहां से रोमन एम्पायर के साथ में इनका बड़ा व्यापार चलता था और इनकी राजधानी वंजी हुआ करती थी। ग्रेटेस्ट रूलर कौन था इनका? The greatest ruler was Cheran Senguttuvan.
चेरन सेंगुत्तुवन, जिसको रेड चेरा भी कहा जाता है, तो ये भी अपन लिख लेते हैं, रेड चेरा इंग्लिश में ये टर्म यूज करी है इसके नाम से इंटरप्रीट करके कि रेड चेरा सेंगुत्तुवन या चेरन सेंगुत्तुवन। अब इसके अचीवमेंट्स क्या थे? इसके बड़े अचीवमेंट्स हैं जो संगम लिटरेचर्स के हिसाब से हमको पता चलते हैं। सबसे पहला इसका अचीवमेंट है, इसी में आगे कंटिन्यू करके लिख देता हूं मैं, he fed the armies of he fed the armies of Kauravas and Pandavas in Mahabharat युद्ध। इंटरेस्टिंग। कौरव और पांडवों की जब महाभारत में लड़ाई हो रही थी तो इन्होंने उनको दोनों आर्मीज का केटरिंग, दोनों आर्मीज के लिए केटरिंग का काम किया था, दोनों आर्मीज को खाना मुहैया करवाया था। संगम लिटरेचर ये भी कहते हैं कि इन्होंने उत्तर भारत में बहुत सारे राजाओं को डिफीट भी किया था। कब किया था? इस लड़ाई के बाद किया था, इसके पहले किया था, क्लियर नहीं होता, लेकिन एक इन्फॉर्मेशन है तो वो इन्फॉर्मेशन हम यहाँ पे लिख देते हैं। He is also said to have defeated many rulers in north. वो जो शिल्पाधिकारम नाम के लिटरेचर की मैंने बात करी थी ना कि उसको इलांगो अडिगल ने लिखा था, वो इलांगो अडिगल इनका ही भाई था, इनके ही भाई था, और उसी शिल्पाधिकारम से ही हमको ये सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें पता चलती। तो भाई ने भाई के लिए अच्छा ही लिखा। अब सही में इन्होंने किया था या थोड़ा बहुत किया था या बिल्कुल एग्जैक्टली वही किया था जो भाई ने लिखा, ये पता नहीं, लेकिन हाँ कुछ ना कुछ इन्होंने किया ज़रूर था। एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो इनसे जुड़ी हुई है जो हमको पता होनी चाहिए, he started the Pattini cult, जिसको तमिलनाडु में पट्टिनी पूजा भी कहा जाता है। ये पट्टिनी पूजा क्या होती है? वर्शिपिंग या worship of Kannagi as a devi. एक देवी की तरह कन्नेगी की वर्शिप करना। कन्नेगी कौन थी? शिल्पाधिकारम में कोवलन की वाइफ, जो कोवलन के अलग चले जाने के बाद भी कोवलन के लिए कंप्लीटली लॉयल रहती है और तमिलनाडु में एक आइडियल वाइफ की तरह वो पूजी जाती। तो ये जो पूजा करने का, इन कन्नेगी को देवी मान के कन्नेगी को पूजने का जो रिवाज था वो भी यही यानी कि सेंगुत्तुवन ने ही शुरू किया था। एक और इंपॉर्टेंट चीज जो इनके बारे में आपको पता होनी चाहिए, that is their insignia was, their insignia was a bow and an arrow. धनुष और बाण, धनुष बाण इनका क्या था? रॉयल इंसिग्निया था। बो एंड एन एरो, धनुष और बाण इनका रॉयल इंसिग्निया था। किस इलाके में ये रूल करते थे? केरला रीजन में रूल करते थे। कैपिटल क्या थी इनकी? वंजी थी। ग्रेटेस्ट रूलर कौन था? सेंगुत्तुवन था। क्या उसके अचीवमेंट्स थे? और अब इसके बाद हम बात करेंगे चोला रूलर्स की, जो प्रोबेबली मिलिटरीली सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट थे इन तीनों के बीच में। तो अब लिखते हैं हम द चोलास। सबसे पहले चोलास के बारे में कि किस इलाके में वो रूल किया करते थे। They ruled North Tamil Nadu and some parts of adjoining Andhra. तो मेनली तो नॉर्थ तमिलनाडु के अंदर इनका रूल था, लेकिन कुछ एडजॉइनिंग एरियाज भी थे आंध्र प्रदेश के जहां तक इनका रूल फैला हुआ था। Next important point, their capital, their capital was Earlier दो कैपिटल्स थी इनके, पहले जो इनकी कैपिटल थी काफ़ी लंबे समय तक रही थी वो कैपिटल, तो their capital earlier was at Uraiyur. शुरू में इनकी कैपिटल उरैयूर में थी, लेकिन बाद में कैपिटल चेंज हो गई थी। Later was transferred to Puhar. बाद में जो इनकी नई कैपिटल बनती, जो लंबे समय तक इनकी कैपिटल होती है, वो पुहार होती। तो शुरू में इनकी कैपिटल उरैयूर थी, बाद में इनकी कैपिटल पुहार हो गई थी। अब बात करते हैं कि इनका जो ग्रेटेस्ट रूलर था वो कौन था। Their greatest ruler was Karikala. Karikala इनका ग्रेटेस्ट रूलर था and he was considered as a great conqueror. एक बहुत बड़ा मिलिट्री, एक बहुत बड़ा मिलिट्री विक्टर था, उसने बहुत सारी लड़ाइयाँ जीती थी। He was a great military conqueror. और क्या किया था ऐसा इन्होंने जिसकी वजह से ऐसा कहा जाता है? He defeated the alliance of, he defeated the alliance of Chera, Pandya and other 11 small kingdoms in the and other 11 small kingdoms in the Battle of Venni. In the Battle of Venni. Venni की एक लड़ाई हुई थी जिसमें इनके सामने पांड्य रूलर्स भी थे, चेरास भी थे और 11 और छोटे किंगडम्स थे। ये सब लोगों ने एक अलायंस बना लिया था, लेकिन उस अलायंस को भी करिकला ने डिफीट कर दिया था और ये इसका सबसे बड़ा मिलिट्री अचीवमेंट माना जाता है। इसके साथ ही एक और पॉइंट है, he also conquered the North Sri Lanka. इन्होंने उत्तरी श्रीलंका को भी कॉन्कर कर दिया था, जिसका मतलब ये है कि इनके पास में एक स्ट्रॉन्ग नेवी भी रही थी। आगे राजपूत पीरियड में हम देखते हैं कि चोला, जिसे हम इंपीरियल चोलास कहते हैं, वो बहुत ही मैसिव नेवी बनाते हैं एक। लेकिन शायद नेवी बनाने की परंपरा चोलास में बहुत पहले से रही थी। जब वो संगम एज के चोलास थे तब भी उनके पास नेवी थी, तब भी उन्होंने नेवल एक्सपेडिशन किया और उत्तरी श्रीलंका के इलाके को जीत लिया था। ये इनका बहुत बड़ा अचीवमेंट था। इसके साथ ही अब हम बात करेंगे कि एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है इनके बारे में। हाँ, ही commissioned, he commissioned the construction of, he commissioned the construction of a very large embankment, a very large embankment on both the banks of Kaveri River. Kaveri नदी के दोनों ही किनारों पे इन्होंने एक बहुत लंबा, बहुत ही लॉन्ग एम्बार्कमेंट बनाया था जो कई किलोमीटर्स तक चलता था। और इसका ऑब्जेक्टिव ये था कि जो कावेरी नदी में बाढ़ आती थी तो वो बाढ़ अपने किनारों से आगे बह के गांवों को बर्बाद कर देती थी, तो वो बाढ़ के पानी से बचाव हो सके गांवों का, इसीलिए इन्होंने एक बहुत बड़ा एम्बार्कमेंट बनाया था कावेरी नदी के किनारों के ऊपर। और फिर last but not the least, इनका इंसिग्निया क्या था? Their insignia was a tiger. इनका जो झंडे के ऊपर चिन्ह लगता था वो एक बाघ होता था। Their insignia was a टाइगर यानी कि बाघ। तो ये इनका इंसिग्निया हुआ करता था। तो ये रही बात संगम की कि संगम क्या था, किसके बीच हुआ था। दूसरा, कितने संगम हुए थे, उन संगम के अंदर कौन-कौन से लिटरेचर्स का क्रिएशन हुआ था और उन लिटरेचर्स के बेसिस पे हमको क्या मेजर पॉलिटिकल इंफॉर्मेशन मिलती है South India की प्राचीन भारत के दौर में। अब इसके बाद हम बात करेंगे इन तीनों रूलर्स के बाद में बात करेंगे हम पल्लव चालुक्य कॉन्फ्लिक्ट की, कि जब संगम काल का एंड होता है तो फिर दक्षिण भारत में पल्लव चालुक्य कॉन्फ्लिक्ट की शुरुआत होती है। जरा देखें कि पल्लव चालुक्य कॉन्फ्लिक्ट या ये पल्लव और चालुक्य कहाँ से आते हैं, किस तरह से इनका कॉन्फ्लिक्ट होता है। पल्लव और चालुक्य कॉन्फ्लिक्ट को समझने से पहले पहले अपन ये देखेंगे कि ये पल्लव डायनेस्टी थी, इनका राइज कैसे हुआ, और उसके बाद में फिर हम चालुक्य डायनेस्टी के बारे में भी बात करेंगे। तो जरा देखिए कि पल्लव डायनेस्टी का राइज कैसे हुआ था। After the decline of Cholas in North Tamil Nadu, Pallavas came to prominence. अब एग्जैक्टली पल्लव के पहले रूलर कौन थे ये पता नहीं चलता, क्योंकि इनकी हिस्ट्री बहुत मिस्ट्री में श्राउडेड है, तो कोई क्लैरिटी नहीं है, और क्योंकि जिन फैक्ट्स में क्लैरिटी नहीं होती उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस भी एग्जाम के अंदर नहीं पूछे जाते। क्वेश्चन एग्जाम में ये पूछा जा सकता है कि इस डायनेस्टी का पहला ग्रेट रूलर कौन था जिसने एक्सपेंशन की शुरुआत करी थी, तो वो जो पहला ग्रेट रूलर था तो इसका उसका नाम जरूर इतिहास के अंदर मेंशन्ड है, उसका नाम अब लिख लेते हैं। The first, the first great ruler of this dynasty was Simha Vishnu, जो 575 एडी से लेकर 600 एडी के बीच में रूल करता है। लगभग 25 साल तक रूल करने वाला ये सिंह विष्णु सबसे पहला ग्रेट रूलर माना जाता है इस डायनेस्टी का, लेकिन सही मायनों में ग्रेट रूलर इस डायनेस्टी का होता है। ही वॉज सक्सीडेड बाय, उसका बेटा होता है He was succeeded by Mahendra Varman first. Mahendra Varman first एक ग्रेट रूलर था इस डायनेस्टी का, काफी अचीवमेंट्स थे उसके। 600 एडी से लेकर 630 एडी के बीच में इसने रूल किया था। और इसके अचीवमेंट्स क्या थे? सबसे पहला इंपॉर्टेंट अचीवमेंट इसका था, ही स्टार्टेड या स्टार्टेड नहीं, the first rock cut temples in South India were built during his reign, built during his reign. इनके दौर में दक्षिण भारत में पहले रॉक कट टेम्पल्स बने थे। अब यहां से South India के टेम्पल आर्किटेक्चर की भी शुरुआत होती है और CDS के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से टेम्पल आर्किटेक्चर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। क्वेश्चंस पूछे गए हैं कई एग्जाम्स में, आगे भी पूछे जा सकते हैं। इसीलिए आने वाले वक्त, आज के चैप्टर में नहीं, एक डेडिकेटेड चैप्टर अपन रखेंगे सिर्फ टेम्पल आर्किटेक्चर के लिए, जिसमें हम टेम्पल आर्किटेक्चर को स्टडी करेंगे बहुत थॉरोली। उत्तर भारत की नागर शैली, उत्तर और दक्षिण भारत के बीच में वेसर शैली, जिसको वेसर स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर भी बोलते हैं, और फिर सबसे एंड में जो द्रविड़ शैली है उसकी बात करेंगे। तो इन तीनों को कंपैरेटिवली स्टडी करेंगे अपन। लेकिन फिर भी आज इतनी बात तो मैं आपको बता ही देता हूं पॉलिटिकल हिस्ट्री के इस चैप्टर में कि इन्होंने रॉक कट टेम्पल्स की को बनाने की सबसे पहले शुरुआत करी थी। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट इनके बारे में ये है कि इन्होंने दो इंपॉर्टेंट लिटरेचर लिखे थे। वो दो इंपॉर्टेंट लिटरेचर क्या थे? He composed Mahavilas Prahasana, Mahavilas Prahasana and Vichitra Chitta, Vichitra चित्त। तो ये दो इंपॉर्टेंट लिटरेचर्स हैं जो पूछे जा सकते हैं एज इट इज कि ये लिटरेचर कौन से पल्लव रूलर ने क्रिएट किए थे। तो महाविलास प्रहसन और विचित्र चित्त, ये दो इंपॉर्टेंट लिटरेचर भी इन्होंने लिखे थे, मतलब कि एक विद्वान भी थे, एक स्कॉलर भी रहे थे। लेकिन unfortunately for him he died in battle against, he died in battle against Pulakeshin second of Chalukya. क्योंकि इस चैप्टर का नाम ही है पल्लव चालुक्य कॉन्फ्लिक्ट, तो दोनों के बीच में काफी सारी लड़ाइयां हुई थी, लेकिन ऐसी पहली बार जो लड़ाई हुई थी वो लड़ाई हुई थी महेंद्र वर्मन फर्स्ट के दौर में, जब पल्लव के, जब चालुक्य किंग पुलकेशिन सेकंड ने इनकी कैपिटल को जीतने के लिए, जो कि कांचीपुरम हुआ करती थी, हमला कर दिया था। इन्होंने कांचीपुरम को सक्सेसफुली डिफेंड तो किया, लेकिन उस लड़ाई में ये मारे गए थे। तो ये एक बहुत अनफॉर्चुनेट इंसिडेंस इनके साथ जुड़ा हुआ है। अब यहाँ पे एक और चीज़ जो अभी याद आ गई मुझे, तो मैं लिख देता हूँ उससे पहले कि वो चीज़ मिस हो जाए। कैपिटल इनकी कहाँ हुआ करती थी? अब भी जस्ट मैंने बताया, कांची, कांचीपुरम या कांचीपुर या सिंपली कांची इनकी कैपिटल हुआ करती थी, जो कि नक्शे में आपको ये दिखाई दे रही है यहाँ पे, जो मदुराई से कुछ नॉर्थ में है। तो ये कांचीपुरम या कांची इनकी कैपिटल हुआ करती थी। दो रूलर्स की हमने बात करी, पहला सिंह विष्णु जो इनका पहला ग्रेट रूलर है, और दूसरा महेंद्र वर्मन जो इनका दूसरा एक इंपॉर्टेंट और ग्रेट रूलर है, जो अनफॉर्चुनेटली पुलकेशिन सेकंड नाम के एक ताकतवर चालुक्य रूलर के हाथों डिफीट हो जाता है। जैसे कि आप देख सकते हो इस नक्शे के अंदर पूरे पेनिनसुलर इंडिया को इन दो पावर्स ने डोमिनेट कर लिया है, जहां पे अपर डेक्कन रीजन में लाल रंग से मार्क्ड इलाके के ऊपर चालुक्य पावर डोमिनेंट है, वहीं दक्षिण में पीले रंग से मार्क्ड इलाके के ऊपर पल्लव पावर बड़ी डोमिनेंट थी। और ये पावर्स बॉर्डर्स के एरिया को एक दूसरे से जीतने के लिए लगातार युद्ध करती ही रहती थी। यही इनका इतिहास रहा है पूरा, पल्लव और चालुक्य कॉन्फ्लिक्ट इसीलिए कहते हैं। इवन कई हिस्टोरियंस तो ये तक कहते हैं कि जो पल्लव थे ना, ये ओरिजिनली पहलव कहलाते थे, जो कि ईरान से आई हुई कोई ट्राइब्स थी, वॉरियर ट्राइब्स थी। और जो चालुक्य थे, ये चालुक्य पहले सेल्यूकियस कहलाते थे, जो कि अलेक्जेंडर द ग्रेट के कमांडर सेल्यूकस निकेटर के डिसेंडेंट्स थे। तो ये लोग नॉर्थ वेस्ट से ही आपस में लड़ते हुए आए थे। फिर दोनों ही ट्राइब्स ग्रेजुअली South India में माइग्रेट हो गई, लेकिन साउथ में भी ये एक दूसरे के साथ में लड़ते ही रहते थे। तो कुछ इतिहासकार इनके ओरिजिन को ट्रेस फॉरेनर्स से करते हैं कि पल्लव आए पहलवों से जो ईरान से माइग्रेट करके आए थे, और चालुक्य आए सेल्यूकियस से जो इंडो ग्रीक से माइग्रेट करके आए थे। और तब से ये दोनों लड़ रहे थे और दक्षिण में आके भी ये दोनों लगातार लड़ते ही रहे। और ऐसी एक लड़ाई में चालुक्य रूलर ने इस पल्लव रूलर को डिफीट कर दिया। लेकिन बात यहाँ पे खत्म नहीं होती है, क्योंकि अगला रूलर जो आता है वो is considered as the greatest ruler of this dynasty, वो है नंदीवर्मन, नर sorry Narasimha Varman, Narasimha Varman the first. तो नरसिंह वर्मन द फर्स्ट जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट रूलर है और इस पूरी डायनेस्टी का सबसे ग्रेट या ग्रेटेस्ट रूलर माना जाता है। सबसे पहले ये देख लेते हैं कि इसका टाइम लाइन कब से लेके कब तक था। So he ruled between 630 AD to 668 AD। अब क्या, क्यों इसको ग्रेटेस्ट रूलर मान रहे हैं, पहले तो वो भी लिख लेते अपन। He was considered as, he is considered as the greatest ruler of Pallava dynasty. जब पुलकेशिन सेकंड ने इनकी कैपिटल के ऊपर हमला किया था तब ये एक राजकुमार थे और इनके फादर महेंद्र वर्मन रूलर थे और उन्होंने लीड किया था अपनी आर्मी को उस लड़ाई के अंदर। बहुत बहादुरी से वो लड़े थे, लेकिन अपनी कैपिटल को तो जैसे तैसे बचा लिया, लेकिन काफ़ी पेरिफेरल इलाके उन्होंने लूज कर दिए चालुक्यों के हाथों। और इस लड़ाई में महेंद्र वर्मन भी वीर गति को प्राप्त हुए थे।
ये सब कुछ यंग राजकुमार नरसिंह वर्मन ने देखा था और नरसिंह वर्मन इसका बदला लेना चाहता था। इसीलिए 642 एडी में जब ये रूलर बने तो रूलर बनने के 12 साल बाद उन्होंने वो बदला लिया। और वो बदला कैसे लिया? इस नक्शे में ये कांची है, ये वातापी है। चालुक्यों की राजधानी वातापी हुआ करती थी, तो इन्होंने कांची से वातापी के ऊपर हमला किया और वातापी के ऊपर हमला करके वातापी को जीत लिया। यानी कि पहले चालुक्य रूलर पुलकेशिन सेकंड ने कांची पे हमला किया था, पर कांची को जीत नहीं पाया था, लेकिन उसके रूलर को तो मार डाला था। बट उसका बदला लेते हुए इन्होंने नॉर्थ में मूवमेंट किया, वातापी के ऊपर हमला किया और वातापी को जीत भी लिया और पुलकेशिन सेकंड को मार भी दिया। इस तरह से इन्होंने अपनी राजधानी के ऊपर हुए हमले का भी बदला लिया और लड़ाई में अपने पिताजी की मृत्यु का भी बदला ले लिया चालुक्य रूलर पुलकेशिन सेकंड को मार के उस लड़ाई में। और यही इनका ग्रेटेस्ट अचीवमेंट है जिसके लिए जाने जाते हैं। In the year 642 AD, he with his army invaded Chalukya capital Vatapi, conquered it and killed Pulakeshin second, avenging the death of his father, avenging the death of his father. और इसी के साथ also assuming the title, also assuming the title Vatapi Konda, वातापी कोंडा जिसका मतलब होता था कॉन्करर ऑफ द वातापी। क्योंकि इन्होंने वातापी को जीत लिया था तो इन्होंने टाइटल अचीव किया उनकी लैंग्वेज में वातापी कोंडा, यानी कि वातापी को जीत लेने वाला। पुलकेशिन सेकंड की हत्या करके अपने पिता की मृत्यु का भी इन्होंने बदला लिया। तो ये इंपॉर्टेंट अचीवमेंट था और इसी वजह से इनको ग्रेटेस्ट रूलर माना जाता था। एक दो और बातें जो याद रखी जा सकती है, जैसे कि ही फाउंडेड, या एक और टाइटल था इनका, उसके आगे मैं कंटिन्यू करता हूं, he was also titled as Mamalla. इनको मामल्ल भी बोलते थे, जिसका मतलब होता था महाबली। एंड फाउंडेड महाबलीपुरम। अपने नाम पर या अपने टाइटल के नाम पर इन्होंने एक शहर को बसाया था जो अब महाबलीपुरम के नाम से जाना जाता है, क्योंकि इनको इस जीत के बाद ये टाइटल मिला था मामल्ल यानी कि महाबली, और उसी नाम से उन्होंने मामल्लपुरम बसाया था जो आगे चल के महाबलीपुरम के नाम से बहुत मशहूर हुआ था। आगे अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट इनके बारे में लिखेंगे, he developed the temple architecture after his father. इनके पिता ने रॉक कट टेम्पल्स बनाने शुरू किए थे, उन्हीं रॉक कट टेम्पल्स के ट्रेडिशन को इन्होंने आगे बढ़ाया और बड़े लेवल पर ऊंचे मंदिर बनाने शुरू किए दक्षिण भारत के अंदर। कुछ बहुत ही ब्यूटीफुल टेम्पल्स इनके दौर में South India में बनते हैं, जो कि अपन टेम्पल आर्किटेक्चर वाले चैप्टर के अंदर डिटेल में डिस्कस करेंगे। एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट इनसे जुड़ा हुआ जो याद रखा जाना चाहिए वो ये है, द चाइनीज ट्रैवलर हुएन सांग visited his empire. Chinese traveller Hiuen Tsang इनके साम्राज्य को विजिट करते हैं और चाइनीज ट्रैवलर ह्वेन सांग की राइटिंग्स में इनके साम्राज्य की बड़ी तारीफ करते हैं कि बहुत प्रॉस्परस किंगडम था, बहुत अच्छी खेती होती थी वहाँ पे, लोगों के पास में बहुत अच्छा पैसा था। तो ये सारी चीज़ें इनके किंगडम की प्रॉस्पेरिटी के बारे में ह्वेन सांग बताते हैं। अब जो अगला पल्लव चालुक्य कॉन्फ्लिक्ट में हमने पल्लव मेजर दो पल्लव रूलर्स जिनके बारे में हमको जानना होता है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, उनके बारे में बात करी। अब अपन बात करेंगे कि चालुक्य पावर का क्या रोल था। चालुक्य पावर को भी, क्योंकि पल्लव चालुक्य कॉन्फ्लिक्ट है तो पल्लवों के साथ साथ चालुक्यों की भी बात होगी। तो चालुक्य पावर क्या थी, कहाँ से आई थी और उनके ग्रेटेस्ट रूलर कौन थे, इसके बारे में बात करते हैं। बात करते हैं चालुक्यास की, द चालुक्यास। अब जो चालुक्य डायनेस्टी है इसके जो फाउंडर थे, इट वॉज, इनके बारे में पता चलता है, it was founded by Jai Simha. लेकिन जो पहले ग्रेट रूलर थे जिन्होंने इस डायनेस्टी को आगे बढ़ाया, the first great ruler was Pulakeshin first. Pulakeshin first इनके पहले ग्रेट रूलर माने जाते हैं। लेकिन जो हमारा सब्जेक्ट मैटर है वो है Pulakeshin second. The greatest ruler was, the greatest ruler of this dynasty was Pulakeshin second, जो कि 608 एडी से लेके 642 एडी के बीच में रूल करते हैं। He was Pulakeshin second. क्या ग्रेट था जो इन्होंने अचीव किया था? सबसे पहला तो पॉइंट ये याद रखना है इनके बारे में, his original name.
was Eraya. ये जो पुलकेशिन सेकंड है ना, ये पुलकेशिन नाम इन्होंने अपने दादाजी से इंस्पायर करके लिया था, तो ये इतिहासकारों ने इनको पुलकेशिन सेकंड कहा। एक ही डायनेस्टी में जब एक जैसे नाम वाले दो रूलर्स आते तो इतिहासकार उनको फर्स्ट सेकंड कह देते, लेकिन जब वो रूलर्स रूल किया करते थे तो वो खुद को फर्स्ट सेकंड नहीं कहते थे, वो तो खुद को पुलकेशिन तो पुलकेशिन ही कहता होगा खुद को, या लोग उसको पुलकेशिन ही कहते होंगे, क्योंकि उनसे पहले वाले जो पुलकेशिन थे वो तो मर चुके थे, तो उस समय एक ही पुलकेशिन एग्जिस्ट करता था तो वो उन्हीं को एड्रेस होता था। लेकिन जब हिस्ट्री में आप पढ़ते हो तो हिस्ट्री में तो सारे कैरेक्टर्स मरे हुए हैं, और एक वंश में जब दो पुलकेशिन आते हैं तो कन्फ्यूजन हो सकता है कि किस पुलकेशिन के बारे में बात हो रही है, इसलिए इतिहासकार इनको फर्स्ट या सेकंड कह देते थे। तो ये पुलकेशिन सेकंड जो कि ओरिजिनली एराया के नाम से जाने जाते थे, बाद में इन्होंने टाइटल अज्यूम किया था पुलकेशिन सेकंड। सबसे पहली चीज इंपॉर्टेंट ये, ही conquered most of the upper Deccan region and South Central India. दक्षिण मध्य भारत जिसको कहते हैं साउथ सेंट्रल इंडिया, तो ये साउथ सेंट्रल इंडिया और अपर डेक्कन रीजन का ज़्यादातर इलाका इन्होंने कंप्लीटली जीत लिया था, जो आज के महाराष्ट्र और कर्नाटक का लगता हुआ इलाका है। तो ये अपर डेक्कन और साउथ सेंट्रल रीजन को जीत जाते हैं कई छोटी-छोटी डायनेस्टीज और रूलर्स को डिफीट करके। ये तो इनका प-, पहला बड़ा अचीवमेंट था। दूसरा बड़ा अचीवमेंट था इनका, ही इज, ऐसा लिख देते हैं इसको, अकॉर्डिंग टू ऐहोल इंस्क्रिप्शन, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ऐहोल इंस्क्रिप्शन जो कहां से मिलती है? कर्नाटका से मिलती है। According to the Aihole inscription found from Karnataka region, written by Ravi Kirti, written by Ravi Kirti in Sanskrit language.
Written by Ravi Kirti in Sanskrit language and Kannada script. Written by Ravi Kirti in Sanskrit language and Kannada script. तो ये तो इंस्क्रिप्शन के बारे में लिखा है मैंने कि according to Aihole inscription, Aihole inscription जो कर्नाटक से मिलती है, जो रवि कीर्ति नाम के एक पोएट ने लिखी थी, जो इनका कोर्ट पोएट था, संस्कृत भाषा में लिखी थी और लिपि उसकी कन्नड़ा थी। क्या लिखा था उसमें? Pulakeshin second, Pulakeshin second defeated Shakalottar Patheshwara. Shakalottar Patheshwara किसको रेफर किया गया है इस इंस्क्रिप्शन में? एम्परर हर्षवर्धन को। सम्राट हर्षवर्धन साकलोत्तर पथेश्वरा, नॉर्थ में, उत्तर भारत में शाकल तक के पथों के स्वामी। इसमें तो पूरा नॉर्थ इंडिया है नहीं, नहीं तो मैं आपको दिखा देता ड्रॉ करके, बट यूं ही मैं आपको बता देता हूं कि नॉर्दर्न इंडिया में जो पंजाब का इलाका है, उस पंजाब के इलाके से भी आप नॉर्थ में जाते हो तो जम्मू आता है, और जम्मू के आप वेस्ट में जाते हो तो आपको पाकिस्तान, आज पाकिस्तान की बॉर्डर आ जाती। बस वहीं पे पाकिस्तान की और जम्मू के, जम्मू पाकिस्तान की बॉर्डर और पाकिस्तान की बॉर्डर के थोड़े से अंदर एक शहर है सियालकोट। यही सियालकोट एंशिएंट टाइम्स में साकल कहलाता था। तो साकल उत्तर पथेश्वरा का मतलब होता है उत्तर में साकल तक के सारे पथों का स्वामी, जो कि कौन था उस वक्त? सम्राट हर्षवर्धन था। तो ये लिखा हुआ है ऐहोल इंस्क्रिप्शन में, Pulakeshin second defeated Sakal Uttar Patheshwara in a battle, in a battle fought, in a battle fought on the bank of river Narmada.
पुलकेशिन सेकंड की लाइफ का ये सबसे बड़ा अचीवमेंट था कि उत्तर भारत के ताकतवर सम्राट हर्षवर्धन को नर्मदा नदी के किनारे हुई किसी एक युद्ध में इन्होंने पराजित कर दिया। प्रोबेबली सम्राट हर्षवर्धन ने उत्तर भारत का सारा इलाका जीत लिया था, तो वो अब अपनी टेरिटरीज को एक्सपैंड करने के लिए नर्मदा पार करके दक्षिण की तरफ बढ़ रहे थे और यहीं से पुलकेशिन की टेरिटरीज भी शुरू होती थी। तो इन दोनों के बीच में एक लड़ाई हुई क्योंकि पुलकेशिन ने इनकी आर्मी के एडवांस को रेजिस्ट किया होगा और नर्मदा नदी के तट पर हुई इस लड़ाई में जीत होती है पुलकेशिन सेकंड की। इस बात की प्रोबेबिलिटी बहुत हाई है क्योंकि सम्राट हर्षवर्धन की जानकारी हमको बाणभट्ट की हर्षचरिता से मिलती है, जिसमें भी इस लड़ाई का वर्णन, उसका डिस्क्रिप्शन है, लेकिन हर्षचरिता में उसका रिजल्ट नहीं बताया गया है कि उसका एग्जैक्टली रिजल्ट क्या होता है। तो इससे अगेन यही समझ में आता है कि एम्परर हर्षवर्धन ने ये लड़ाई तो हुई थी लेकिन उसको जीता नहीं था। और डेफिनेटली एहोल इंस्क्रिप्शन इस बात को बता रही है कि ये लड़ाई एहोल इंस्क्रिप्शन को लिखने वाले कोर्ट पोएट के राजा पुलकेशिन सेकंड ने जीती थी, तो डेफिनेटली जीती होगी। और इसके अलावा एक और बड़ा अचीवमेंट था इनका, कोई छोटे मोटे रूलर नहीं थे, बड़े बड़े मिलिट्री अचीवमेंट्स थे इनके। तो जो अगला इंपॉर्टेंट अचीवमेंट था वो पहले ही मैं बता चुका हूं, he also defeated and killed, he also defeated and killed Mahendra Varman first of Pallavas. इसके बारे में पिछली स्लाइड में हम बात कर चुके हैं, लेकिन ये भी इनका अचीवमेंट था। बट एक बहुत ज़बरदस्त ट्विस्ट आता है इतने सारे बड़े अचीवमेंट्स के अलावा, एक ज़बरदस्त ट्विस्ट आता है इनके दौर में, और वो ये आता है, he was ultimately defeated and killed by, he was ultimately defeated and killed by Narasimhavarman.
जो कि महेंद्र वर्मन का बेटा था, पल्लव डायनेस्टी का ग्रेटेस्ट रूलर था, उसने इनको खत्म कर दिया एंड में। तो ये इनका अंत होता है। बट इसके बाद भी पल्लव चालुक्य कॉन्फ्लिक्ट चलता रहता है, जो कि अदरवाइज आपको एग्जाम में तो नहीं पूछा जाएगा, लेकिन मैं फिर भी यूं ही बता देता हूं आपको कि तेरह साल तक, थर्टीन ईयर्स तक नरसिंह वर्मन ने जब वातापी को जीत लिया था, पुलकेशिन सेकंड को मार दिया था, तो वातापी को तेरह सालों तक नरसिंह वर्मन ने डोमिनेट किया था। फिर तेरह साल बाद जब नरसिंह वर्मन की डेथ होती है नेचुरली, तो पुलकेशिन सेकंड का बेटा आता है जिसका नाम होता है विक्रमादित्य, जिसे विक्रमादित्य फर्स्ट भी कहा जाता है, पुल चालुक्य डायनेस्टी का विक्रमादित्य फर्स्ट। और ये बदला लेता है अपने पिता की मौत का, और वो हमला करता है फिर कांची के ऊपर और फिर कांची को जीत लेता है। तो ये पल्लव चालुक्य कॉन्फ्लिक्ट तब तक चलता रहता है जब तक लड़ लड़कर दोनों पावर्स कमजोर नहीं हो जाती और दूसरी पावर्स उन दोनों को ओवररन कर जाती है। राष्ट्रकूट पावर ओवररन कर जाती है चालुक्यों को, और उधर चोलास ओवररन कर जाते हैं पल्लव्स को। तो दोनों पल्लव और चालुक्य जनरेशन आफ्टर जनरेशन लड़ते ही रहते हैं, लेकिन इनका सबसे इंटेंस फाइटिंग जो होता है इस जनरेशन में सेवेंथ सेंचुरी ईडी के अंदर होता है, जिसमें पुलकेशिन सेकंड मारा जाता है और बाद में पुलकेशिन सेकंड का बेटा विक्रमादित्य फर्स्ट अपने बाप का बदला लेता है। तो हर बेटा अपने बाप का बदला ही ले रहा था इस डायनेस्टी के अंदर। एक दो और बातें हैं जो याद रखी जा सकती है, जैसे कि Chinese traveller Hiuen Tsang visited, Hiuen Tsang visited his empire. वो चाइनीज ट्रैवलर जो आगे चल के महे नरसिंह वर्मन के पास भी गया था, उससे पहले इनकी टेरिटरी से विजिट करके आया था, क्योंकि ये नरसिंह वर्मन के नॉर्थ में थे। तो चाइनीज ट्रैवलर सबसे पहले आता है एम्परर हर्षवर्धन की टेरिटरी में, फिर एम्परर हर्षवर्धन से ये पहुंचता है चालुक्य टेरिटरी में, और चालुक्य टेरिटरी से ये पहुंचता है फिर फर्दर आगे नरसिंह वर्मन की टेरिटरी में। और ह्वेनसांग इनके बारे में क्या लिखता है? ह्वेनसांग इनके बारे में ये लिखता है कि पर्सनली ये बहुत अच्छा आदमी था, एक तो चाइनीज ट्रैवलर के साथ अच्छे से पेश आए होंगे, दूसरा ह्वेनसांग इनकी आर्मी की बहुत तारीफ करता है कि इनके पास जो आर्मी है वाकई में बहुत स्ट्रांग आर्मी है, और ज़रूर नरसिंह वर्मन ने इनकी आर्मी को अगर डिफीट किया, इनकी कैपिटल को कॉन्कर किया, तो नरसिंह वर्मन का भी एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है। But overall Pulakeshin second was definitely a great ruler, अपनी ज़बरदस्त छाप छोड़ के गए वो सेवन सेंचुरी एडी में दक्षिण भारत के अंदर।
लेकिन ये जो सारी चीज़ें चल रही थी, इन सारी चीज़ों के आगे एक और डायनेस्टी का राइज हो रहा था, और वो डायनेस्टी का राइज हो रहा था उत्तर भारत के अंदर, और उस डायनेस्टी को हम कहते हैं Vardhan dynasty. तो अब बात करेंगे हम Vardhan dynasty की, जिसका टाइमलाइन है 606 एडी से लेके 646 एडी के बीच में। गुप्ता एम्पायर का जब डिक्लाइन हुआ तो गुप्ता एम्पायर के डिक्लाइन के बाद जो पावर का राइज हुआ वो वर्धन्स थे, और इन्होंने नॉर्दर्न इंडिया में एक बहुत बड़ा एम्पायर क्रिएट किया। जब दक्षिण भारत में चालुक्य पावर और पल्लव पावर का कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था, बिल्कुल इनके पैरेलल उत्तर भारत के अंदर एक बड़ी पैरामाउंट पावर का राइज हुआ था और वो ही Vardhan dynasty हुआ करती थी। तो इनके बारे में थोड़ा सा हम पहले परिचय ले लेते हैं कि इट वॉज, या ऐसा लिखते हैं दे वेयर, सॉरी ऐसा ही लिखते हैं, it was founded by, it was founded by Pushyabhuti Vardhan, who was originally, who was originally a feudatory, who was originally a feudatory of the Gupta rulers. गुप्त शासकों के ये सामंत हुआ करते थे एंड कंट्रोल्ड स्थानेश्वर, या फिर जिसको थानेश्वर भी कहा जाता था। आज जो हरियाणा और पंजाब के लगते हुए इलाके हैं वहां पे एक शहर है स्था, अब, अब उसको थानेसर बोलते हैं, पहले उसको थानेश्वर बोलते थे और उससे भी पहले उसका नाम स्थानेश्वर था। तो ये स्थानेश्वर और उसके आसपास के इलाके में, यानी कि आज के हरियाणा वाले रीजन में, ये लोग गुप्ता एम्पायर के सामंत हुआ करते थे, उनके सबॉर्डिनेट रूलर्स हुआ करते थे। लेकिन जब गुप्ता एम्पायर का डिक्लाइन होता है तो गुप्ता एम्पायर के डिक्लाइन के साथ ही ये लोग इंडिपेंडेंस अज्यूम कर लेते हैं। He assumed independence after the fall of Gupta Empire, approximately 606 AD से पहले। तो ये 606 एडी से समझ लीजिए आप 10-20 साल पहले ये इंडिपेंडेंस अज्यूम करते और एक अपना छोटा सा किंगडम कार्व कर लेते हैं। Vardhan dynasty मैंने 606 एडी से इसलिए लिखा है क्योंकि जो वर्धन साम्राज्य है हर्षवर्धन का वो 606 एडी से शुरू होता है। अदरवाइज उनसे पहले 570-80 एडी के आसपास के इलाके में ही ये इंडिपेंडेंट हो चुके थे और एक किंगडम कार्व कर चुके थे। He was succeeded by Prabhakar Vardhan. उसका जो बेटा था वो प्रभाकर वर्धन था और इस प्रभाकर वर्धन के दो बेटे थे या तीन बच्चे थे, एक राजकुमारी थी और दो राजकुमार थे। He had two sons, Rajyavardhan and Harshvardhan, and one daughter Rajyashri. तो हर्षचरिता की कहानी जो बाणभट्ट ने लिखी है, जो हर्षवर्धन के कोर्ट पोएट थे, वो ये कहते हैं कि प्रभाकर वर्धन के तीन बच्चे थे। बड़ा बेटा Rajyavardhan, Rajyavardhan was elder and he was obviously younger, और एक राजकुमारी थी राज्यश्री। तो सबसे पहले राज्यश्री की शादी होती है और राज्यश्री की शादी कहाँ होती, तो उसको समझाने के लिए पहले मैं आपको उत्तर भारत के अंदर क्या पॉलिटिकल सिनेरियो था उसके बारे में बता देता हूँ। So this is northern India. यहाँ पे एक छोटा सा नक्शा जैसा अपन बना लेते हैं। This is north and this is south and this is like the Indian subcontinent. This is the map of Indian subcontinent. अब इंडियन सबकॉन्टिनेंट के मैप में यहाँ पे जो वर्धन्स थे वो रूल करते थे। ये मैप बहुत छोटा बन गया, इसको थोड़ा बड़ा बनाना पड़ेगा, या बिना बड़ा बनाए इसको मैं यहीं पे लिखना शुरू कर देता हूँ। These are the Vardhans. This is the region of Haryana जहाँ पे वर्धन्स रूल कर रहे हैं। इसी के पास में उत्तर प्रदेश का रीजन है फर्दर, तो यहाँ पे रूल कर रहे थे मौखरी, मौखरी डायनेस्टी यहाँ पे रूल कर रही थी। फर्दर और साउथ की तरफ आप आगे बढ़ते हो या ईस्ट की तरफ आगे बढ़ते हो तो बंगाल का रीजन आता है, और इस बंगाल के रीजन में रूल करने वाले रूलर्स थे गौड़, बंगाल के गौड़ शासक हुआ करते थे। मालवा का जो रीजन था, सेंट्रल इंडिया का रीजन, वहां पे गुप्तास के ऑफशूट्स रूल कर रहे थे जिसका नाम था देवगुप्त। और फर्दर वेस्ट में जो गुजरात का इलाका था, इस गुजरात के इलाके में रूल करते थे मैत्रक। फर्दर और साउथ में अगर हम देखें तो फर्दर साउथ में पल चाल चालुक्य एंड पल्लव्स। तो फिफ्थ से लेके सेवेंथ सेंचुरी एडी के बीच में इंडिया की पॉलिटिकल सिचुएशन कुछ ऐसी थी। उत्तर में वर्धन्स स्ट्रांग थे, फिर प्रेजेंट डे उत्तर प्रदेश के रीजन में मौखरी स्ट्रांग थे, ईस्टर्न इंडिया के अंदर एक बड़ी पावर गौड़ थे, सेंट्रल इंडिया में देवगुप्त रूल करता था, वेस्टर्न इंडिया के गुजरात वाले रीजन में मैत्रक रूल करते थे, दक्षिण भारत के उत्तरी इलाके में चालुक्य और दक्षिणी भारत में पल्लव रूल करते थे। इन दोनों के बारे में तो हमने बात कर ली, लेकिन ये उत्तर भारत की चार पांच मेजर पावर्स हुआ करती थी। अब होता यह है कि डॉटर राज्यश्री, जो कि vardhan dynasty की राजकुमारी थी, इनका विवाह होता है मौखरी डायनेस्टी के राजा के साथ में, जिसका नाम होता है गृहवर्मन। बड़ी अच्छी बात थी, मैरिज हो जाती है, सब कुछ बढ़िया हो जाता है। अब उसके बाद में गौड़ रूलर शशांक गौड़ और मालवा का देवगुप्त, ये दोनों मिलके हमला कर देते हैं मौखरी डायनेस्टी के ऊपर। कन्नौज इनकी कैपिटल हुआ करती थी और इन दोनों के मन में था कि अपन मिल जाएंगे तो एक बड़ी पावर बन जाएंगे और मौखरीज को डिफीट कर देंगे, कन्नौज को जीत लेंगे। तो ये दोनों हमला करते हैं, गृहवर्मन इस लड़ाई में मारा जाता है और राज्यश्री, जिसका अभी अभी विवाह हुआ था गृहवर्मन के साथ में, she was taken as prisoner of war by these conquerors. ये कॉन्करर्स उस राजकुमारी को युद्धबंदी बना लेते। अब जब ये खबर पहुंचती है वर्धन्स के पास में, थानेश्वर में, तो वर्धन के बड़े भाई यानी vardhan dynasty का जो बड़ा लड़का था, क्योंकि प्रभाकर वर्धन की डेथ हो चुकी थी, तो Rajyavardhan who was the elder brother launched a massive attack on this region, not on Maukharis, क्योंकि मौखरीज तो खत्म हो गए थे, तो मौखरीज एंड हो गए, तो he launched a massive invasion over Gaur and Devagupta. अब एक और घमासान लड़ाई होती और इस लड़ाई में मालवा का देवगुप्त मारा जाता है। अब सिर्फ शशांक गौड़ बचता है और राज्यवर्धन बचता है। लेकिन शशांक गौड़ चालाक था। शशांक गौड़ समझ गया कि इस समय राज्यवर्धन से शायद मैं जीत नहीं पाऊंगा या सीधी लड़ाई में उससे जीत नहीं पाऊंगा, इसीलिए ये क्या करता है कि धोखे से राज्यवर्धन को मार देता है। लेकिन मरने से पहले राज्यवर्धन अपनी बहन को जरूर छुड़ा लेता है। बट अब जब राज्यवर्धन को धोखे से मार दिया था तो वो जो बहन थी वो कहीं भाग गई कि भाई मैं शशांक गौड़ के हाथ में भी ना पड़ जाऊं, तो वो भी कहीं भाग गई। Now it was all up to the younger brother Harshvardhan. तो सबसे पहले तो यंगर ब्रदर हर्षवर्धन अपनी बहन को ढूंढता है और उसको सेफ्टी तक पहुंचाता है वापस थानेश्वर में। और उसके बाद सम्राट हर्षवर्धन सीधा हमला करता है शशांक गौड़ के ऊपर और शशांक गौड़ को डिफीट कर देता है। एक और पावर का नाम मैं यहाँ मेंशन करूंगा, जो थे फार ईस्ट में भास्कर वर्मन, जो आसाम का इलाका है, नाम तो बहुत दूर चला गया, लेकिन आसाम के इलाके में, जो आज का आसाम का इलाका है, जिसको उस समय कामरूप या प्राग ज्योतिष कहा जाता था, वहां पर एक भास्कर वर्मन नाम के रूलर थे। ये भी एम्परर हर्षवर्धन की मदद करते हैं और भास्कर वर्मन की मदद से शशांक गौड़ के ऊपर हमला करके शशांक गौड़ को डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है और इस तरह शशांक गौड़ की भी मौत हो जाती है। वर्धन मौखरी भी गायब हो गए क्योंकि गौड़ और देवगुप्त ने मिलके मौखरी को मार दिया। देवगुप्त भी गायब हो गया क्योंकि राज्यवर्धन ने देवगुप्त को मार दिया। अब सिर्फ बचा था गौड़ और हर्षवर्धन। तो हर्षवर्धन ने भास्कर वर्मन के साथ मिलके शशांक गौड़ को भी मार दिया और इस तरह से उत्तर भारत में एक बहुत बड़ा एम्पायर बनता है जिसको कहते हैं vardhan dynasty.
बाद में इन वर्धन्स ने पश्चिम भारत के मैत्रक्स के साथ में दोस्ती कर ली, उनका नाम ही मैत्रक था तो मैत्री कर ली उनके साथ में, और इनको अपना एलाय बना लिया, इनको अपना साथी बना लिया और उत्तर भारत, पूर्वी भारत और मध्य भारत के इलाके में एक मजबूत किंगडम इस्टेब्लिश किया। तो ये तो रही कहानी कि किस तरह से वर्धन्स का राइज होता है और एम्परर हर्षवर्धन अपने परिवार के लोगों की हत्या का बदला लेने के प्रोसेस में एक एम्परर बन जाते हैं, एक बड़ा साम्राज्य बना लेते हैं। लेकिन अब एक साम्राज्य बनाने के बाद एक एम्परर के तौर पे उनके क्या अचीवमेंट्स होते हैं, तो यहाँ पे अपन लिखते हैं अब इनका नाम हर्षवर्धन, जो कि रूल करते हैं 606 एडी से लेके 646 एडी के बीच में, जो मैंने Vardhan dynasty या वर्धन एम्पायर का भी टाइमलाइन बताया था। क्या क्या इंपॉर्टेंट अचीवमेंट होते, सबसे पहला पॉइंट याद रखना, most of his information is most of his information is obtained from Harshacharita of Banabhatta. Banabhatta जो कि इनके कोर्ट पोएट थे, इनके दरबारी कवि थे, उन्हीं बाणभट्ट की लिखी हर्षचरिता से हमको इनकी मैक्सिमम इंफॉर्मेशन हासिल होती है। दूसरा point, his capital was at Kannauj. इनकी जो राजधानी थी वो कन्नौज में थी, जो प्रेजेंट डे उत्तर प्रदेश के अंदर सिचुएटेड है। और if I am not wrong शायद उसे इत्र का शहर या सुगंध का शहर भी कहा जाता है आज की तारीख में। लेकिन उस समय एक बहुत मेजर टाउन हुआ करता था उत्तर भारत का और एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल सेंटर भी हुआ करता था। तीसरी चीज, ही डिफीटेड शशांक गौड़।
and carved an empire in northern India. इन्होंने एक साम्राज्य बनाया शशांक गौड़ को हरा के, जो पूरी कहानी मैंने आपको बताई। उसके बाद अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट इनके बारे में, ही सॉरी चाइनीज ट्रैवलर, या ऐसा नहीं लिखते, he welcomed the Chinese traveller, he welcomed the Chinese traveller Hiuen Tsang. Actually Hiuen Tsang को सबसे पहले इन्होंने ही वेलकम किया था, क्योंकि इनकी टेरिटरी के नॉर्थ वेस्ट से ही वो आया था, वहीं से खैबर के दर्रों को पार करके जब वो पंजाब के मैदानों में घुसा तो सबसे पहली परमिशन उसने इनसे ही ली थी कि मैं आपके किंगडम को विजिट करना चाहता हूँ। इन्होंने चाइनीज़ ट्रैवलर ह्वेन सांग को विजिट किया। क्यों चाइनीज़ ट्रैवलर ह्वेन सांग क्यों आता है Bharat? Who visited India, who visited India to pay या टू, या टू नहीं लिखता हूं, फॉर पिलग्रिमेज, तीर्थ यात्रा। एक तो उसका मकसद था pilgrimage at Buddhist sites and collection of Buddhist literatures. क्योंकि इंडिया में बुद्धिज्म डिक्लाइन वाली स्टेज में था, या जो भी बुद्धिज्म सबसे प्रोमिनेंट था उस समय भारत में था, तो बहुत सारे ऐसे बुद्धिस्ट लिटरेचर्स थे जो विलुप्त हो जाए उससे पहले ये इसको कलेक्ट कर लेना चाहते थे। और लॉर्ड बुद्ध के लाइफ से जुड़ी हुई जो भी इम्पोर्टेंट जगह थी, चाहे वो लुम्बिनी हो, कपिल वस्तु हो, या गया हो, या सारनाथ हो, या कुशीनगर हो, सबको ये विजिट करना चाहते थे। तो ये दो मकसद से आए थे। बाद में कुछ समय नालंदा यूनिवर्सिटी में भी एक स्टूडेंट की तरह भी पढ़े थे और बाद में एक टीचर की तरह पढ़ाया भी था। He also studied and taught, studied and later taught in the Nalanda, in the Nalanda University. <coughs> Sorry, Nalanda university अपने पीक पर, अपने प्राइम पर पहुंच गई थी जब सम्राट हर्षवर्धन का दौर था। उसको बनवाया किसने था? कुमार गुप्त ने बनवाया था। और उसको तोड़ा किसने था? बख्तियार खिलजी ने 1200 एडी में उसको तोड़ दिया था। लेकिन ये अपने पीक पर थी जब सम्राट हर्षवर्धन का दौर था। तो ये नालंदा यूनिवर्सिटी में भी आते हैं, यहाँ पे पढ़ते भी हैं, यहाँ पे पढ़ाते भी हैं। बुद्धिस्ट लिटरेचर्स को कलेक्ट करने और बुद्धिस्ट साइट्स के ऊपर पिलग्रिमेज के लिए ये आए थे और इनको वेलकम किया था सम्राट हर्षवर्धन ने और पूरा पैट्रनेज प्रोवाइड किया था अच्छे से, बहुत अच्छा पैट्रनेज इनको मिला था। अब अगला पॉइंट इनके बारे में इंपॉर्टेंट ये है, सम्राट हर्षवर्धन ही started organizing, he started organizing a fair, या ऐसा लिखते हैं, he or started organizing a religious gathering for the Shaiv devotees once in every 5 years at Prayag. Later, this event became the famous Kumbh.
in India. सम्राट हर्षवर्धन खुद एक शैवाइट थे और इसीलिए शिव भक्तों के लिए हर पाँच साल में एक बार उन्होंने एक रिलीजियस गैदरिंग या फेयर जैसा ऑर्गेनाइज किया, जो कि प्रयाग में किया गया था, जो संगम पे हुआ था। और इनकी मृत्यु के बाद, मतलब जब इन्होंने शुरू किया था ना मेला, उसके पाँच साल तक इनको अगले पाँच साल बाद फिर एक मेला करवाना था, लेकिन ये इनकी मृत्यु हो गई इसी बीच, तो ये अगला मेला तो देख भी नहीं पाए थे। लेकिन ये ट्रेडिशन चलता रहा भारत में और फिर इसमें बहुत सारे बदलाव आते गए। पहले पाँच की जगह ये हर चार साल में होने लग गया, फिर प्रयाग के साथ साथ ये हरिद्वार, उज्जैन और नासिक में भी होने लग गया। और इस तरह से भारत के अंदर जिसको हम कुंभ मेला बोलते हैं, उस कुंभ मेले की नींव भी सम्राट हर्षवर्धन की ही डाली हुई है। सम्राट हर्षवर्धन एक बहुत बड़े स्कॉलर बाय हिमसेल्फ भी थे। बाणभट्ट जैसे स्कॉलर्स को तो उन्होंने प्रश्रय दिया ही दिया था, but he was himself also a very good scholar और इन्होंने कई लिटरेचर्स का क्रिएशन किया था। He was a great scholar by himself and created Ratnavali, Nagananda and Priyadarshika. ये तीन लिटरेचर्स का क्रिएशन इन्होंने खुद किया था, रत्नावली, नागनंदा और Priyadarshika. Unfortunately he died, everyone has to died, but unfortunately he died in 646 AD. जिसके बाद इनके एक मिनिस्टर अरुणाश्व ने इनके बेटों को प्रिजनर बना दिया, इनकी वाइफ को प्रिजनर बना दिया और अरुणाश्व खुद भी एक बड़ा एम्पायर क्रिएट नहीं कर सका और देखते देखते बड़ा ज़बरदस्त पॉलिटिकल डिसइंटीग्रेशन उत्तर भारत में हो गया। तो एक एम्पायर तो इन्होंने बनाया, लेकिन एम्पायर तब तक ही रहा जब तक इनकी लाइफ रही। इनकी लाइफ के एंड होते ही ये एम्पायर भी चार साल के अंदर अंदर डिसइंटीग्रेट हो गया और उत्तर भारत में आखिरी बड़ी पैरामाउंट पावर के तौर पे ये रहे। और इसके बाद फिर एक पॉलिटिकल डिसइंटीग्रेशन की शुरुआत हुई भारत में, जो कि हम अगले चैप्टर के अंदर स्टडी करेंगे। आज के लिए इतना ही करेंगे। जय हिंद।